बलि हमेशा बकरे की दी जाती है, शेर की नहीं।
डॉन देवा गुर्जर के मर्डर केस में एक चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। गैंगस्टर के परिवार का कहना है कि देवा की हत्या उसके दोस्त बाबूलाल गुर्जर ने की है। दोनों की दोस्ती कुछ महीने पहले हुई थी। देवा को सोशल मीडिया का काफी क्रेज था। दोनों रील्स बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड किया करते थे। परिजनों का कहना है कि बाबूलाल ने देवा से पांच लाख रुपए की डिमांड की थी। इसी बात को लेकर दोनों के बीच विवाद भी हुआ था। फिर बाबूलाल ने उसकी हत्या की प्लानिंग की। जब देवा सैलून में अकेला था तब उस पर जानलेवा हमला किया गया। डॉन देवा गुर्जर की हत्या के मामले में एक बेहद चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। देवा की हत्या का आरोप किसी और पर नहीं बल्कि उसके खास दोस्त बदमाश बाबूलाल गुर्जर पर लगा है। करीब पांच महीने पहले देवा और बाबूलाल गुर्जर की मुलाकात हुई थी। दोनों एक साथ इंस्टाग्राम पर रील्स बनाया करते थे। देवा के भाई रंगलाल ने ही बाबूलाल और उसके साथियों पर अपने भाई की हत्या करने का आरोप लगाया। देवा के परिवार का कहना है कि रावत भाटा प्लांट में उसने किराए पर गाड़ियां लगा रखी थी। कोटा के चेचट के रहने वाले बाबूलाल को देवा की कमाई के बारे में भनक लगी। फिर वह उसे अवैध वसूली के लिए धमकाने लगा। उसने देवा से पांच लाख रुपए की डिमांड की थी। परिजनों का दावा है कि कुछ दिन पहले दोनों के बीच झगड़ा हुआ था। इसकी रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई थी। थाने में भी दोनों पक्षों के बीच विवाद हुआ था। परिवार ने आरोप लगाया है कि बाबूलाल गुट ने पुलिस के सामने ही देवा को देख लेने की धमकी दी थी। परिवार का कहना है कि देवा की हत्या साजिश की तहत की गई है। देवा सोमवार को अपनी गाड़ी ठीक कराने रावत भाटा गया हुआ था। उसके साथ कुछ साथी भी थे। देवा ने गाड़ी को एक मिस्त्री के पास छोड़ा और सैलून आ गया। बदमाशों के देवा के हर मूवमेंट की जानकारी थी। जब सैलून में देवा अकेला था तो बदमाशों ने उस पर तेजधार हथियार से जानलेवा हमला कर दिया। शरीर पर वार के कई निशान। सूत्र बताते हैं कि देवा गुर्जर पर तेजधार हथियार से एक दो नहीं बल्कि कई वार किए गए थे। उसके साथ बेरहमी से मारपीट भी की गई थी। परिवार का दावा है कि देवा सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहता था। वह अपने कई वीडियो अपलोड किया करता था। कुछ महीने पहले देवा और बाबूलाल के बीच दोस्ती हुई थी। दोनों साथ में वीडियो बनाते और सोशल मीडिया पर अपलोड करते थे। पुलिस का कहना है कि देवा गुर्जर रावत भाटा थाने का हिस्ट्री शीटर था। उस पर पंद्रह मामले दर्ज हैं।